दोस्तो सुवागत आपका फिर मेरी एक नई वीडियो में तो दोस्तो जैसे कल मैंने एक वीडियो डाला था मैं पाचक चूरन बना रहा था तो दोस्तों का बहुत सारी दोस्तों का रिक्वियरमेंट आया कि आप इसके घटक दरेवी हमें भी बताएं और इसके पूरे वीडियो अपनोड करने की दिक्कत होती है कि पार्ट इखटे करने पड़ते हैं तो दोस्तों मैं आपको इस नुस्का के घटक दिरभी है और वजन अनुपान बताता हूं तो आपसे मेरी एक रिक्वैस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल आइकन की घंते को प्र कर आती हैं सीने पर जिलन चड़ती है थी दोस्तों फिर बोह को चड़ते हैं तो आप का दिमाग सोता पतन ही अगर आपका पेट सही है तो दोस्तों जब आपके लिईवर के अंधर करमी पैदा होगी आते साफ नहीं होंगी तो आतों के ओपर मल चुपक जाएगा जो के मल आने वाले जो पोशन तरत आप खाओगे उसके अंदर जो तकत होती है जब आतों के ओपर मल चुपक जाएगा तो वो उसे हमारी आत आफजोस्ट नहीं कर पाएंगी जिससे हमें बहुत ज़र दिकत पचाने में होगी और हमारे अंदर तिजाबियत वो खाना सड़ता ही रहेगा वो हमारे सीने के ओपर चड़ेगा दिमाग को चड़ेगा हाथ पैरों के अंदर गर्मी पैदा होगी नजर कमजोर हो जाएगी गुर्दे कमजोर हो जाएंगे किड़नी फेलेर हो जाती है दोस्तो तिली बढ़ जाती है हमारी आथों में खुस्की बहुत ज़्यादा हो जाती है खुस्की के वज़े से मल चुपक जाता है और कैई बार दोस्तो तरीकी वज़े से भी चुपक जाता है और ज्यादा खुशक होगा बहुत ज्यादा खुशक तो अंदर बहुत ज्यादा खुशकी कर देगा वो चीर के आएगा तो फिर आपको पाइल्स की दिक्कत कर देगा बवासीर भगंदर बना देगा तो दोस्तो आपका बिलेड दूसीत हो जाएगा उनके लिए दो, घर में बना के दोस्तो अपने 24 घंटे रखो, पता नहीं कब इसकी जरुत पड़ जाए, अफारे में दो दोस्तो, तो ये नुश्का दोस्तो बहुत जबर्जस्त और उत्तम कलम कमाल का नुश्का है, तो मैं आपको इसे बता देता हूँ, दोस्तो मैं इसकी सना की पत्ती लेनी है, इस तरह के साफ सुतर लेनी है दोस्तो, तो इसमें कही बार मैं आपको बता देता हूँ, इस तरह की डंडी पाई जाती हैं, दोस्तो, काफी बड़ी बड़ी डंडियां होती हैं इस तरह की, तो आपने ये डंडी चुक्ल के साफ कर देनी हैं, और इ की नहीं रहती दूसरे नमबर पे लेना है आपने दोस्तो गुले सूर्ख यानिके गुलाब के फूल ये आपने सुरख वाले लेने हैं जैख सकते हो बड़िया वाले बेहत्रीन वाले फूल तो दोस्तो मैं आपको वजन भी साथ साथ बताता चलूँ इसके अंदर आपने सना लेनी है 80 ग्राम और सना को आपने लेके रोगन बादाम में बिरियां कर लेना है यानि के जब्स कर लेना है इसके अंदर थोड़ा सा बोरोगाने बादाम डाल कर उसे तविए पर गरम कर लेना है जिससे इसका कलर और इसकी तासीर चैंज हो जाती है दोस्तो दूसरा अपने गुले सुख लेना है ये लेना है आपने पचास गिराम तो दोस्तो आया अपने लेना है बड़ी पीपल तो ये आपने लेना है 20 गरम साफ सुतरी चीजे लेनी है आपने दोस्तो पनचास स्टोर को आप पैसे देते हो आप उससे कववार क्या करते हैं किड़ा लगी हुई और गली हुई चीज़ दे देते हैं कहते हैं उसका वजन थोड़ा बढ़ा के डालो यह वही काम करेगी तो दोस्तों वह काम बिल्कुल भी नहीं करती आपने जब उसे पैसे एक नंबर दे रहे हो तो आपने चीज़ भी एक नंबर ही लेनी है आपने यह देख सकते हैं दोस्तों यह भी बोलते हैं जंजवील ठीक है तो जंजवील भी बोलते हैं अद्रक बहुत हैं खुशकच यानि के सूकी हुई अद्रक भी बोलते हैं ठीक है ये इसके दो तीन तरह के नाम थे तो मैंने आपको बता दिया कि इसके जंजबील भी बोलते हैं अद्रक भी बोलते हैं और खुशक अद्रक भी बोलते हैं तो ये आपने लेनी है दोस्तो 50 ग्राम दोस्तो ये आगए अपना रेवन दुसारा ये दोस्तो वजन में बहुत ज़्यादा हलका होता है और ये इस कलर का होता है हलका सा यालो कलर में एक होता है दोस्तो रेवन चीनी एक होता है रेवन खताई तीनों ही चीज एक अलग-अलग है और तीनों के ही काम अलग-अलग है दोस्तो यह वजने बहुत ज़्यादा हलका होता है तो आपने यही वाला लेना है तो यह लेना है आपने रेवन दुसाना 40 ग्राम दोस्तो यह आगे अपनी काली मिर्च ये आपने लेनी है दस गिराम ये आगए दोस्तो अपना जोखार साफ सुत्रा इस्तरा का लेना है ये आपने लेना है चालिस गिराम ये आगए दोस्तो गंदक आमला सार साफ सुत्री ये आपने गंदक आमला सार को लेके इसको आपने 21 बार गाये क दूब में मुदबर करना है तो फिर आपना ये इसकलर आजाएगा तो यह आपने लेनी है 20 ग्राम यह आपके आगया काला नमक तो यह आपने लेना है इसके अंदर 10 ग्राम और यह आगया दोस्तो नोसादर तो दोस्तो नोसादर वो चीज है जो आपके सरीर के 900 दरों को खोल देता है तो इसलिए दोस्तो आप इसे नोसादर ठीकरी बोलते है तो आपने इस तरह की टिकी नुमा साफ सुतरी नोसादर लेनी है दो नमबर वाले पंसार क्या करते हैं इस तरह की नोसादर रख लेते हैं तो ये मैंने देखो आपको दिखाने के लिए सिरिफ मैं लेकर आया हूँ ये इस तरह की काली सी और ये हल्की सी यालो कलर बिलेक सी है ये अच्छी पकी हुई नहीं है तो ये आपने हो सके तो थोड़ा सुद्र करके डालनी है तो ये नोसादर भी आपने दोस्तो 20 ग्राम लेनी है तो दोस्तो सारी जड़ी बूटियों कूट पीश के इसका पोडर कर ले अलग अलग पीश हैं दोस्तों एकटी नहीं पीशनी कभी भी और इसे अपने पास महफूज कर लें तो यह आपका बहुत जबड़ जश्ट काया कलब चूरन बन गया तो दोस्तों मैं आगे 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 आपको एक माजून लेकर आता हूँ कल आपको एक माजून बताऊंगा जो के बहुत जबड़ जश्ट माजून होगा आपके विल्यश्ट के लिए जिसका का दोस्तों के बिलेड बेर बे डाउन जाता रहता है दोस्तों मैं उसके गुन गिनाओ तो वीडियो बहुत लबा हो जाएका तो दोस्तों मैं उसकी आपको कल वीडियो में तफसील से बताऊंगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्ते को साथ सेर करें ताकर हर दोस्त के पास हर घर में ये चीज जा सके दोस्तों और आये वेर्थ का प्रचाब, प्रशार हो सके दोस्तों ये चीज आपने خود नहीं बनानी किसी वैद हकिम से ही बनानी है अगर आप खुद बना के इस्तेमाल करते हो तो दोस्तों इसमें हमारी कोई भी जुम्मेदारी किसी भी तरह की नहीं होगी क्योंकि आपको अपने मिजाज का पता नहीं है आपके अपने तासीर का पता नहीं है क्या आप गरम तासीर हो ठंडी हो क्या आपकी तासीर है क्योंकि आप गरम तासीर के हो तो आप गरम निदवाई बना के खाने शुरू कर देते हो तो आप उसके फाइदे की जग आपको नुक्सान हो जाते हैं तो दोस्तों मेरी रिक्वेट्ट ते आप से खुद से कुछ ना बनाए किसी व्याद हकीम डोक्टर के पास जाके सलाचे उससे बनवाएं या उससे बनवा के लें या अपनी तासीर चेक करवा के उससे लुक्स का दिखा के तब इस्तेमाल करें थैंक्यू दोस्तों